इस वीडियो में मेनली हम चार टॉपिक्स कवर करेंगे। नंबर वन, कि आपको mutual fund के अंदर इन्वेस्ट क्यों करना चाहिए। Types of mutual funds, how to invest in mutual funds, pros and cons. साथ ही हम एक ऐसी website के बारे में बात करेंगे जो beginners के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। देखिए, जब भी हम कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं तो चार पॉइंट्स को ध्यान में रखते हैं। नंबर वन, रिस्क मींस कि आप कहीं भी इन्वेस्ट करें हर जगह थोड़ा बहुत रिस्क तो जरूर होता है। रिटर्न मींस कि आपको जो रिटर्न मिल रहे हैं क्या वो इन्फ्लेशन को बीट कर रहे हैं। वोलेटिलिटी मींस के जो हम इन्वेस्टमेंट ऑप्शन चूज कर रहे हैं अगर वो मार्केट डिपेंडेंट है तो कितने उतार चढ़ाव आ रहे हैं। लिक्विडिटी मींस आप किसी इन्वेस्टमेंट से कितना जल्दी अपने पैसे को निकाल सकते हैं। That means कि कोई भी इन्वेस्टमेंट कितनी जल्दी कैश में कन्वर्ट होती है। अब हम देखेंगे कि mutual fund में इन्वेस्ट क्यों करना चाहिए। अब उन चारों पॉइंट्स के बेस पर mutual fund का रिव्यू करके देखते हैं। Mutual fund में क्या होता है कि कंपनी अपना पैसा Stocks, Bonds या अलग-अलग तरह के इंस्ट्रूमेंट्स में लगाया जाता है। अब अगर आपका पैसा Stocks में लग रहा है तो जहां आपका रिस्क मॉडरेट टू हाई होगा, क्योंकि मार्केट कल को ऊपर जाएगा या नीचे कोई नहीं कह सकता। अब mutual fund में वोलेटिलिटी की बात करें तो ये हाई रहती है, क्योंकि ये सीधा-सीधा डिपेंड करता है सेंसेक्स और निफ्टी पर, because कई बार कई कई साल mutual fund 30 से 50% भी गिर सकता है, जहां इतना ही ऊपर भी जा सकता है। लेकिन एवरेज रिटर्न की बात करें तो 13 से 15% के रिटर्न हमें इसमें मिल जाते हैं। लिक्विडिटी की बात करें तो ये भी हाई होती है, क्योंकि Stocks को आप कभी भी बेच सकते हैं। इन्हीं वजह से mutual fund में इन्वेस्ट करना सही कह सकते हैं, क्योंकि इसमें हाई रिटर्न मिलते हैं जो आमतौर पर एफडीज पर नहीं मिलते। कई बार क्या होता है कि आप टाइम या नॉलेज की कमी के कारण Stocks में इन्वेस्ट नहीं कर पाते, तो mutual fund के अंदर एक्सपर्ट्स की टीम होती है जो पूरा एनालाइज करके आपके पैसे को Stocks या फिर bonds में इन्वेस्ट करती है, जिससे आपका रिस्क कम हो जाता है। अब हम mutual fund के types की बात कर लेते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि ये mutual fund है क्या। बहुत सारे लोग एक फंड हाउस को अपना पैसा देते हैं और वहां पर जो एक फंड मैनेजर होता है वो आपके पैसे को अपनी नॉलेज के हिसाब से अलग-अलग सिक्योरिटीज के अंदर इन्वेस्ट करता है और आपको Returns कमा कर देता है, और इसके बदले में वो आपके रिटर्न में से कुछ कमीशन लेता है। और ये जो फंड मैनेजर होते हैं इन्हें मैनेज करती है asset management company. For example Axis mutual fund, SBI mutual fund. इस तरह की इंडिया में बहुत सी एसेट मैनेजमेंट कंपनीज है जो मल्टीपल फंड्स चलाती हैं। अब बात करते हैं कि mutual funds कितने टाइप के होते हैं। मेनली ये तीन टाइप्स के होते हैं। पहले होते हैं इक्विटी mutual fund, जो आपके पैसे को अलग-अलग Stocks के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। दूसरे होते हैं डेट mutual fund, जो फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटीज के अंदर आपके पैसे को इन्वेस्ट करते हैं, जैसे कि bonds, डिबेंचर्स, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज और सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स हो गया। तीसरे होते हैं इन दोनों का मिक्सचर, यानी कि हाइब्रिड फंड। अब ये आप पर डिपेंड करता है कि आपको किस में इन्वेस्ट करना है। अगर ज्यादा रिस्क ले सकते हैं तो आप इक्विटी mutual fund में इन्वेस्ट करें। अगर आप बहुत ही माइनर रिस्क लेना चाहते हैं तो डेट फंड्स में पैसा लगाएं, और अगर आप दोनों चीजों का स्वाद चखना चाहते हैं तो आप हाइब्रिड फंड्स में पैसा लगा सकते हैं। अब एक और तरीके से हम mutual fund को कैटेगराइज करते हैं, large cap, mid cap, small cap. Large cap fund आपका पैसा बड़ी बड़ी कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं जो सेंसेक्स और निफ्टी की टॉप कंपनीज हैं। इनमें रिस्क लो होता है तो Returns भी थोड़े कम होते हैं। Mid cap company large cap company से थोड़ी छोटी होती हैं, इनमें मॉडरेट रिस्क मॉडरेट Returns हैं। स्मॉल कैप में छोटी कंपनीज होती हैं जो अभी ग्रो कर रही हैं, इनमें रिस्क भी बहुत ज्यादा होता है लेकिन लॉन्ग टर्म में Returns भी आसमान छू सकते हैं। अब इन्हें एक और तरीके से कैटेगराइज कर सकते हैं, sector based funds. For example, कुछ फंड्स सिर्फ टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करते हैं, जहां बैंकिंग सेक्टर हो गया, ऑटोमोबाइल हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, एफएमसीजी हो गया। अब अगर आपको लगता है कि इन फ्यूचर ये सेक्टर ग्रो करेंगे तो आप इनमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ टैक्स सेविंग फंड्स होते हैं जिन्हें हम इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम यानी ईएलएसएस कहते हैं। अगर आप इनमें इन्वेस्ट करते हैं तो दो बातें ध्यान रखें। पहला कि आप 80C सेक्शन के अंडर टैक्स डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं। दूसरा, इसमें लॉक इन पीरियड होता है तीन साल का, आप तीन साल से पहले पैसा नहीं निकाल सकते। इनके अलावा इंडेक्स फंड्स भी होते हैं जो डायरेक्टली सेंसेक्स और निफ्टी से लिंक्ड होते हैं। मींस जैसे जैसे सेंसेक्स ऊपर जाएगा उतने ही Returns आपको मिलेंगे और अगर सेंसेक्स गिरेगा तो आपके Returns भी कम हो जाएंगे। अब बात करेंगे how to invest in mutual fund. इसमें भी एक सवाल ये आता है कि LUMSUM करें या SIP में पैसा इन्वेस्ट करें। SIP यानी कि सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान वो होता है जिसमें आप हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा डालते रहते हैं। इसमें आपका रिस्क नहीं रहता क्योंकि इसमें आपको लॉन्ग टर्म में एवरेज Returns मिल जाते हैं। और SIP को इसलिए भी अच्छा कहा जाता है क्योंकि आपका डिसिप्लिन बन जाता है रेगुलर सेविंग और इन्वेस्टमेंट करने का। अब देखते हैं कि LUMSUM में आपको कब इन्वेस्ट करना चाहिए। जब स्टॉक मार्केट क्रैश कर गई है तब आप mutual funds में LUMSUM इन्वेस्ट करें, लेकिन जब हर कोई स्टॉक मार्केट के बारे में बात कर रहा है, स्टॉक मार्केट अच्छी चल रही है, that means के स्टॉक मार्केट आगे गिरने वाली है, प्राइस इन्फ्लेट हो चुके हैं, तब आपको स्टॉक मार्केट में कभी भी LUMSUM इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। क्योंकि अगर आपने बहुत हाई टाइम पर इन्वेस्ट कर दिया और स्टॉक मार्केट एकदम से गिर गया तो कभी कभार उस सेम लेवल पर आने के लिए कई कई साल लग जाते हैं। अब दूसरा सवाल ये उठता है कि आपको mutual fund सिलेक्ट करते टाइम क्या क्या चेक करना चाहिए। फर्स्टली, आपको पिछले पांच से दस सालों के एवरेज रिटर्न चेक करने चाहिए क्योंकि शॉर्ट टर्म में चाहे कोई भी इन्वेस्टमेंट हो, अप्स एंड डाउन्स आते हैं। सो इन्वेस्टमेंट करने से पहले पास्ट के Returns देखें। दूसरा, इसकी एक्सपेंस रेशियो देखें, मींस कंपनी कितना कमीशन ले रही है, एक से दो परसेंट इज फाइन, उससे ज्यादा लॉन्ग टर्म में आपके रिटर्न को अफेक्ट करेगा। और एक बात ध्यान रखें, डायरेक्टली mutual fund के अंदर इन्वेस्ट करें जिससे आपका ब्रोकरेज भी सेव हो जाता है। तीसरा, आपको एंट्री लोड और एग्जिट लोड चेक कर लेना चाहिए। एंट्री लोड मींस जब आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तब आपका कुछ पैसा कट सकता है, और एग्जिट लोड मींस जब आप अपने mutual fund को बेच रहे हैं तब भी आपको कुछ पैसा देना पड़ सकता है। इसे भी जरूर कंपेयर कर लें।
अब मैं आपको एक website बताऊंगी जो beginners को बहुत हेल्प करेगी एक अच्छा mutual fund सिलेक्ट करने में।
इसमें आपका कैलकुलेटर, Mutual fund को कंपेयर, Mutual fund स्क्रीनर, मतलब एवरीथिंग जो एक बिगनर को ज़रूरत है वो सब देख सकते हैं। सबसे पहले गूगल पर रुपी वेस्ट लिखकर सर्च करें। यहाँ देखिए बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे, टूल्स पर क्लिक करें। Then first वाला ऑप्शन है Mutual fund स्क्रीनर। ये बहुत ही ज़्यादा ध्यान से देखें, आपके बहुत काम आएगा। यहाँ आप सभी mutual funds के बारे में जानकारी ले सकते हैं। देखिए इसने सबसे पहला फिल्टर जो आपसे मांगा है वो है एसेट क्लास सिलेक्शन। मीन्स आप इक्विटी में लार्ज कैप में इन्वेस्ट करना चाहते हैं या किसी और में। हम इक्विटी लार्ज कैप सेलेक्ट कर लेते हैं। अब ऊपर फिल्टर पर जाएं, यहाँ आप ये सब अपनी मर्जी से चूज कर सकते हैं। हम इसमें फंड टाइप चूज कर लेते हैं कि फंड ओपन एंडेड हो या कोई और। हम ओपन एंडेड चूज कर लेते हैं। अब नीचे देखिए टोटल 1669 फंड्स हैं जिसमें से 37 सेलेक्ट किए हैं। अब जहां से आप इनका पूरा डाटा चेक कर सकते हैं। चूज कॉलम में जो जो भी आप Mutual fund के बारे में इंफॉर्मेशन चाहते हैं वो वो सिलेक्ट कर लें। पास्ट Returns कब तक के देखना चाहते हैं, यहाँ 10 साल सिलेक्ट कर लेते हैं चूज कॉलम में जाकर। अब देखिए यहाँ 10 साल तक के रिटर्न शो कर देगा। ऐसे ही आप और फिल्टर भी लगाकर देख सकते हैं। फंड हाउस हम 2 या 3 सिलेक्ट करके देखते हैं। पहले यहाँ से डीसिलेक्ट कर लें, एक एक्सिस Mutual fund ले लेते हैं, एक दो और रैंडमली चूज कर लेते हैं। तो ये 1669 में से 5 सिलेक्ट किए हैं। कितना रिटर्न दिया है, कितना एक्सपेंस रेशियो है, सब देख सकते हैं। ऐसे ही आप अपनी सहूलियत के हिसाब से अलग-अलग फिल्टर लगाकर चेक कर सकते हैं। I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन आसानी से समझ आ गई होगी। Thank you.